हेलो दोस्तों, Sameer Science Projects में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आप देख रहे हैं electric circuit, आज मैं आपको बताऊंगा electric circuit कैसे बनाते हैं। ये बहुत ही आसान circuit है और बेसिक है, बिल्कुल इलेक्ट्रिक का बेसिक। और छोटी क्लासेस में, फोर्थ क्लास में आजकल बता देते हैं बच्चों को, वैसे सिक्स सेवन्थ क्लास में मोस्ट ऑलमोस्ट चलता है। और मैं देख रहा हूँ कि कुछ बच्चों को आजकल थर्ड फोर्थ क्लास में भी ये प्रोजेक्ट बनाने के लिए दे रहे हैं। तो इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए कुछ सामान की ज़रूरत पड़ेगी। दो टूल्स चाहिए हमें, एक वायर कटर चाहिए और एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए, कोई भी छोटा या बड़ा, टेस्टर भी चलेगा। और ये सामान चाहिए, जैसे कि मैंने आपको इसमें लिख कर दिखाया है, आप पास से देख लीजिए। एक bulb है, एक Bulb Holder है, वायर है दो, negative positive, red and black, एक battery है नाइन वोल्ट की, और एक battery Connector है, और लास्ट में एक Switch है। Switch आप कोई भी ले सकते हैं, मैंने ये सरफेस Switch लिया है। अब इसको हम देखते हैं कैसे कनेक्ट करते हैं। सबसे पहले bulb को Bulb Holder में कनेक्ट करेंगे, क्योंकि अगर bulb को हम डायरेक्टली जलाएंगे तो वायर को कैसे कनेक्ट करेंगे इसमें। ये bulb है, इस bulb को होल्डर में कनेक्ट करेंगे। होल्डर में जो पत्तियां होती हैं उसको थोड़ा सा ऊपर उठा लेंगे और साइड वाली पत्ती को, स्ट्रिप को साइड में ऐसे दबा देंगे ताकि इसकी कनेक्टिविटी ठीक से हो जाए। ये देखिए, इस तरह से आराम से टाइट करेंगे, हाथ में bulb टूट ना जाए। गाड़ी वाले हॉर्न बजा रहे हैं बाहर, ऑफिस के बाहर पार्किंग में, सो सॉरी फॉर डिस्टरबेंस। ये bulb कनेक्ट हो गया है। अब ये bulb ठीक से कनेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है, इसको टेस्ट करेंगे। हम battery लेंगे और battery Connector इसको आपस में कनेक्ट कर देंगे और ये डायरेक्ट इसमें लगाकर देखेंगे पहले दोनों पॉइंट में, Bulb Holder में। ये देखिए जल रहा है bulb, इसका मतलब हमारा bulb ठीक से कनेक्ट हो गया है, circuit कंप्लीट हो गया है। अब हम आपको दिखाते हैं, इसको हटा देता हूँ। ये मैंने नीचे एक कार्डबोर्ड का बेस लिया है, आप कोई भी कलर का बेस ले सकते हैं। कार्डबोर्ड है सिंपल, उस पर मैंने येलो कलर की शीट चिपका के कॉर्नर पे ब्लैक कलर की टेप लगा दी है सुंदर दिखने के लिए। आप कोई भी छोटा सा कोई बॉक्स ले सकते हैं, मिठाई का डब्बा, साड़ी का डब्बा या कोई भी, उसके ऊपर बना सकते हैं, या कार्डबोर्ड ले सकते हैं।
अब इस पे देखिए, ये Bulb होल्डर रख देंगे और थोड़ी सी वायर की ज़रूरत होगी हमें। रेड वायर को हम पॉजिटिव के लिए यूज़ करेंगे और ब्लैक वायर को नेगेटिव के लिए यूज़ करेंगे। इधर battery, पहले ब्लैक वायर काटेंगे थोड़ा सा, लगभग इतना, इतने वायर की ही हमें ज़रूरत है। दोनों तरफ से इसकी पीवीसी रिमूव कर देंगे, वायर को छील लेंगे। रेड वायर, रेड वायर के हमें दो टुकड़े चाहिए क्योंकि हमें बीच में Switch भी लगाना है। ये देखिए Switch कैसे काम करता है, मैं इसमें आपको ये भी बताऊंगा। Electric circuit कंप्लीट होने के लिए हम डायरेक्ट भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें मैं आपको Switch के साथ बता रहा हूँ। इसमें आपको ये भी पता चलेगा कि जो हम Switch ऑन ऑफ करते हैं, हमारे घरों में जो नॉर्मली फिटिंग होती है, कोई भी ट्यूबलाइट, bulb या फ़ैन हम ऑन ऑफ करते हैं तो वो ऑन ऑफ कैसे होता है, कहाँ से कंट्रोल होता है। सबसे पहले हम स्क्रू ड्राइवर से Bulb होल्डर में दो पॉइंट दिए हैं, ये इनको थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे और इन्हीं पॉइंट पे हम एक तरफ रेड और एक तरफ ब्लैक वायर लगा देंगे। एक साइड में नेगेटिव वायर लगा दिया। बहुत इजी है, इसको स्क्रू को क्लॉकवाइज टाइट कर देंगे और एंटी क्लॉकवाइज इसको लूज़ करना होता है। दूसरी साइड में हम रेड वायर लगा देंगे और इसको भी टाइट कर देंगे। ये टाइट हो चुके हैं। अब देखिए ब्लैक वायर को हम हमेशा डायरेक्टली जोड़ देंगे। Connector को भी थोड़ा सा पीवीसी रिमूव कर लेते हैं क्योंकि ये हमें ट्विस्ट करना है, जॉइंट करना है दूसरे वायर में। अब ब्लैक वायर को ब्लैक में जोड़ देंगे Connector में। बहुत इजी कनेक्शन होते हैं। इसको हम टेप से चिपका देते हैं। आप ग्लूगन से भी चिपका सकते हैं।
जस्ट मैं आपको दिखाने के लिए चिपका रहा हूँ। आपको सुंदर दिखाना है इसको तो आप इसको ग्लू गन से चिपका सकते हैं, या आप होल करके इसके बैक साइड में कनेक्शन दे सकते हैं और ऊपर इसका डायग्राम बना सकते हैं। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, मैंने पहले से बना के रखा हुआ है एक प्रोजेक्ट। ठीक है, ये ब्लैक वायर हमारा चिपक गया, ये battery चिपक गई, होल्डर भी चिपका दिया हमने, ताकि ये चीज़ें हमारी हिले ना। Connector के वायर को हमने एक्सटेंड किया है, वायर जोड़ के थोड़ा बड़ा किया है। अब देखिए, मैं पहले बिना Switch के आपको ये जलाकर दिखाता हूँ Switch का काम क्या होता है। अब ये हमारा circuit है, नेगेटिव वायर bulb में चला गया और पॉजिटिव वायर अभी बीच में ब्रेक है, अलग है ये। अब हम इसको जोड़ के देखते हैं। ये देखिए, जोड़ने पे bulb जल गया, हटाने पे बंद हो गया। Switch का काम यही होता है। इसको अगर हम फिर से कनेक्ट करेंगे, bulb जल गया, डिसकनेक्ट करेंगे, bulb बंद हो गया। और यही हम कंटिन्यू करते रहेंगे तो ऑन ऑफ होता रहेगा। अब इस ऑन ऑफ को अगर हम ऐसे हाथ से करेंगे तो मैनुअली पॉसिबल नहीं है। इसी ऑन ऑफ को करने के लिए Switch बनाया गया है। इस Switch के अंदर यही सिस्टम होता है, जैसे ये मैं कनेक्ट कर रहा हूँ। एक बार जब हम ऑन करते हैं तो ये कनेक्ट हो जाता है, जब हम ऑफ करते हैं तो ये डिस्कनेक्ट हो जाता है। Switch के अंदर एक स्ट्रिप होती है, वो कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करती है। अब हम इस कनेक्ट और डिस्कनेक्ट के सिस्टम को Switch को दे देंगे। Switch के दो पॉइंट होते हैं हमेशा, कोई भी Switch ले सकते हैं आप। मैंने सरफेस टाइप का Switch लिया है। Switch के दोनों पॉइंट पे दोनों वायर को लगा दिया जो हम कनेक्ट और डिस्कनेक्ट कर रहे थे। ठीक है, और इसको हम टेप से चिपका देंगे। बड़े बच्चे अगर बना रहे हैं तो इसको सोल्डरिंग भी कर सकते हैं, छोटे बच्चे टेप लगाकर भी दिखा सकते हैं, कनेक्टिविटी बनी रहेगी। अब देखिए, Switch को ऑन करेंगे हम, bulb जल गया, Switch ऑफ कर दिया, bulb बंद हो गया।
On off, on off. तो ये है simple circuit, electric circuit जिसे बोलते हैं। बेसिक होता है बिल्कुल, बनाने में बहुत आसान है। एक बार फिर से बता देता हूँ, battery के दो वायर आते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव। नेगेटिव वायर को सीधा bulb में कनेक्ट कर देना है, एक जॉइंट लगा के Connector में सीधा bulb में कनेक्ट कर देना है। पॉजिटिव वायर जो है रेड वाला, उसको हमें Switch के थ्रू होते हुए निकाल के ले जाना है और bulb के दूसरे सिरे पे लगाना है पॉजिटिव वाले पे। अब इसको हम और थोड़ा सुंदर बनाने के लिए इसमें लेबलिंग कर सकते हैं। यहाँ पर Switch लिख देंगे, यहाँ bulb लिख देंगे, यहाँ battery. इस तरह से आप लेबलिंग कर सकते हैं। और ये वायर, ये नेगेटिव हो गया और ये यहाँ पर पॉजिटिव हो गया। इस तरह से ये बन गया simple circuit. बहुत ही आसान है, इसका नाम भी सिंपल है, बनाना भी आसान है। Electric circuit भी बोलते हैं। इसी के बेस पे अगर इसको bulb को हटा देंगे हम, यहाँ कोई फ़ैन लगा दें, मोटर लगा दें, तो वो भी इसी बेस पे काम करेगी। जितनी भी चीज़ें हमारे घर में चलती हैं, Switch से ऑपरेट होती हैं, उनका स्विचिंग सिस्टम यही होता है। यहाँ पर हमारा कोई भी इक्विपमेंट है, चाहे वो हमारा फ्रिज है, टीवी है, कोई भी आउटलेट है, कोई भी चीज़ है, यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ हम Switch से उसको ऑन ऑफ कर रहे हैं, तो ये एक वायर से कनेक्ट और डिसकनेक्ट हो रहा है। एक वायर हमारा डायरेक्ट होता है इक्विपमेंट के अंदर। और इसको और सुंदर बनाने के लिए मैंने बना के रखा है। देखिए ये तो मैंने बना के दिखाया आपको एकदम सिंपल। इसी को और सुंदर बनाकर मैंने रखा हुआ है। इसमें डायग्राम बनाया है, वही सेम चीज़ जो आपको बताई है, आप इस तरह से भी बना सकते हैं। ये battery है, ये Switch है, ये bulb है और ये इसका कनेक्शन है। वायर मैंने इसके पीछे से लगाए हैं, गत्ते में होल करके पीछे से वायरिंग की है, नीट एंड क्लीन दिखने के लिए। ऊपर सिर्फ डायग्राम बनाया गया है। ये पॉजिटिव वायर जा रहा है, ये नेगेटिव वायर जा रहा है, नेगेटिव वायर डायरेक्ट है, पॉजिटिव वायर Switch के थ्रू होता हुआ जा रहा है। तो ये है simple circuit. इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करते हैं और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको पसंद आता है लाइक कीजिए। Thank you very much.